Ram Lalla के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर हिंदू समाज में जहां एक तरफ खुशी की लहर है तो, तो वहीं संत समाज के एक बड़े घड़े की तरफ से आपत्ति भी सामने आई है। इस पर आपत्ति जताने वाले Uttarakhand Jyotish Peeth के Shankaracharya Avimukteshwaranand हैं। उन्होंने अधूरे या निर्माणाधीन मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा किए जाने पर ऐतराज जताया है। उन्होंने शास्त्रों को हवाला दिए बिना ही सिर या फिर आंखों की मूर्ति शरीर में प्राण प्रतिष्ठा को गलत करार दिया है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर कौन है Swami Avimukteshwaranand. नमस्कार, मैं श्वेता आपका द khabardar news में स्वागत करती हूं। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर। Pratapgarh के ब्राह्मणपुर गांव में 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को जन्मे Swami Avimukteshwaranand का नाम उमाशंकर पांडे है। कक्षा छह तक की पढ़ाई गांव में ही करने के बाद उन्हें आगे की पढ़ाई के लिए बाहर भेजा गया था। एक बार उनके पिता उन्हें Gujarat ले गए। वहां पर काशी के संत राम चैतन्य से उनकी मुलाकात हुई। उन्होंने बेटे को वहीं पर छोड़ दिया। तब से यही रहकर उमाशंकर पूजन पाठ और पढ़ाई में रम गए। Gujarat में रहकर अगले कुछ सालों तक पढ़ाई करने के बाद उमाशंकर फिर से Varanasi पहुंचे। वहां पर उनकी मुलाकात स्वामी रूपानंद सरस्वती से हुई। इसके बाद उन्होंने संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय से पढ़ाई की। साल 2000 में उन्होंने स्वामी रूपानंद सरस्वती से दीक्षा ली और उनके शिष्य बन गए। इसके बाद उमाशंकर पांडे ने वह Dandi Swami Avimukteshwaranand बन गए। और फिर सितंबर 2022 में Shankaracharya स्वामी रूपानंद सरस्वती के निधन के बाद पर समाधि से पहले उत्तराधिकारियों का चयन किया गया। Swami Avimukteshwaranand को Jyotish Peeth Badrinath का प्रमुख बनाया गया। खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news. खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही किसी बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।